नमस्कार दोस्तों, welcome to Sarkar Study Waves Education. चलिए इस क्लास में हम बात करने वाले हैं PGDCA और DCA फर्स्ट सेमेस्टर के अंतर्गत जो आपके मेन एग्जाम होने वाले हैं उसके अंतर्गत हम देखेंगे सारे सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आप सारे सब्जेक्ट में सबसे पहला तो सब्जेक्ट आपको पता होगा fundamentals of computer and I T, ये दोनों ही आपकी क्लास है, यानी कि PGDCA और DCA दोनों जो फर्स्ट सेमेस्टर है उसके अंतर्गत ये पहला सब्जेक्ट देखने को मिलता है। आपके पास में जैसे DCA की बात करें तो यहाँ पे तीन सब्जेक्ट होते हैं और PGDCA की बात करें तो यहाँ पे चार होते हैं। तो DCA और PGDCA के जो सब्जेक्ट है लगभग लगभग कॉमन है, उनके अंतर्गत हम जो है पहला subject fundamentals of computer and I T, इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे। और इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम यहाँ पे कंप्लीट डिस्कस नहीं करेंगे, मतलब मैं आपको यहाँ दिखाऊंगा किस प्रकार से क्वेश्चन आ सकते हैं और किस किस जो बैकग्राउंड है उसके हिसाब से पूछे जा सकते हैं। उनकी आपकी तैयारी करना भी पड़ेगा, तो उनकी तैयारी करने के लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी फुल वीडियो क्लास की, यानी कि जो कंप्लीट वीडियो है फंडामेंटल्स का उसकी ज़रूरत पड़ेगी। दूसरी ज़रूरत पड़ेगी पीडीएफ की, यानी कि आपको पढ़ना भी पड़ेगा। तो ये दोनों चीज़ आपकी कहाँ मिलेगी, तो चलिए देख लिए देख लीजिए। सबसे पहले हम चलते हैं गूगल में, और गूगल में चलने के बाद हम यहाँ पे चलते हैं जो वेबसाइट है, वेबसाइट आप देखे होंगे Sarkar study waves dot com. I hope आपने जो है विजिट भी कर लिया होगा, नहीं किया तो आप ऐसे W W dot Sarkar study waves dot com ऐसे एंटर करो अपने जो ब्राउज़र है उसमें, और यहाँ कोर्स नोट्स में जाना है, D C A P G D C A जो आपकी क्लास उसमें जाना है ऐसे करके। और उसके बाद आप जो है यहाँ पे आपको मिलेगा fundamentals of computer and I T, इस पर क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद आप देखोगे इसका कंप्लीट वीडियो यहाँ पे मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे इसकी जो नोट्स है वो भी मिल जाएगी। यदि आप पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसी के नीचे आपको दिया है डाउनलोड पीडीएफ, तो इससे आप जो है पीडीएफ पढ़ सकते हैं। दूसरी चीज़ मैं आपको बता दूं, आपने टेलीग्राम ज्वाइन किया होगा तो टेलीग्राम में भी आपको जो है थोड़ा सा ढूंढना पड़ेगा, यहाँ पे भी मिल जाएगी वो पीडीएफ है और वीडियो है, तो दोनों चीज़ आप यहाँ से ढूंढ लेना। आपको कोई और दिक्कत आती है ढूंढने में तो आप मुझे बता सकते हैं। तो चलिए देखते हैं क्लिक करके हम यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। यहाँ पे टोटल पाँच यूनिट होती है, कितनी होती है, पाँच यूनिट। तो यहाँ हम बात करेंगे, देखिए पहली यूनिट तो पहला पूछा गया है। सबसे पहली बात तो होती है फंडामेंटल्स ऑफ कंप्यूटर का मतलब क्या होता है। पहली चीज़ आपको पता होना चाहिए कि कंप्यूटर क्या है, इसकी विशेषताएं क्या है, ठीक है, कहाँ कहाँ इसका उपयोग होता है, इसके फ़ायदे और नुकसान क्या क्या है, यानी कि इसके जो लाभ होते हैं या इसके एडवांटेजेस होते हैं वो क्या है, ये सारी चीज़ तो आपको बेसिक पता ही होना चाहिए। नेक्स्ट जो पूछा गया यहाँ पे कंप्यूटर का ब्लॉक डायग्राम पूछा है। ब्लॉक डायग्राम का मतलब क्या होता है कि एक रेखा चित्र बनाना। रेखा चित्र मतलब कंप्यूटर की कार्यविधि किस प्रकार होती है उसको आप कंप्लीट ऐसे डिस्क्राइब करोगे और उसके बाद जो है उसको यहाँ पे समझाओगे। तो ये सारी चीज़ हो जाती है कंप्यूटर के ब्लॉक डायग्राम। आपको पीडीएफ में और वीडियो में सारी चीज़ें मिल जाएगी। नेक्स्ट पूछा है मेमोरी। मेमोरी के अंतर्गत स्टोरेज डिवाइस पूछा है, तो आपको मेमोरी क्या है ये तो पता होना चाहिए। मेमोरी के अंतर्गत दो पार्ट होते हैं, एक तो होती है प्राइमरी मेमोरी और एक होती है सेकेंडरी मेमोरी। तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए कंप्लीट, ठीक है। इनके बाद प्राइमरी और सेकेंडरी में अंतर भी पता होना चाहिए। कंप्यूटर का उपयोग करने के क्या लाभ है मैंने बता दिया पहले ही। ऐसे सुपर कंप्यूटर, आप देखिए सुपर कंप्यूटर का क्वेश्चन पूछा है तो आपको पता होना चाहिए टाइप्स ऑफ कंप्यूटर। टाइप्स में आपको पता है एक होता है एनालॉग कंप्यूटर, एक होता है डिजिटल कंप्यूटर, और दोनों को मिला दिया जाए तो हाइब्रिड कंप्यूटर बन जाते हैं। और ज़्यादातर वर्तमान में कौन से कंप्यूटर चलते हैं? डिजिटल। और डिजिटल के अंतर्गत ही हमारा देखने को मिल जाता है सुपर कंप्यूटर, जो सबसे एडवांस एडवांस हम बोल सकते हैं, सबसे आपको सुपर कंप्यूटर जो होता है, सुपर नाम ही उसका, उसकी विशेषता और उसके उपयोग के क्षेत्र को बताना। जैसे मौसम विज्ञान के क्षेत्र में इसका उपयोग होता है, साइंस साइंस के क्षेत्र में जो आ, आपको उपग्रह प्रक्षेपण की बात करें, मिसाइल की बात करें, तो उसके लिए सुपर कंप्यूटर का विशेष रूप से उपयोग किया जाता है। इसके बारे में डिटेल में लिखना है। उसके बाद यहाँ पे शॉर्ट नोट्स पूछ लिया जाएगा, जैसे टाइप्स ऑफ कंप्यूटर में डेस्कटॉप क्या होता है, लैपटॉप क्या होता है, पॉमटॉप क्या होता है, पी डी ए। आपको ऐसा क्वेश्चन भी आ सकता है कि कंप्यूटर के टाइप्स को समझाइए विस्तार से, तो डिटेल क्वेश्चन आएगा तो ऐसा आएगा, और अगर शॉर्ट शॉर्ट आए तो ऐसे पर्टिकुलर टॉपिक आएंगे। सेकेंड यूनिट में जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो देखने को मिल जाते हैं हमको, एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में बदलने के लिए कौन सी तकनीक का इस्तेमाल किया जाता है। तो देखिए यहाँ पे जब हम इंटरनेट का उपयोग करते हैं तो इंटरनेट से कोई सिग्नल आता है एनालॉग के रूप में, और हमारे कंप्यूटर में जो सिग्नल है वो डिजिटल है, तो दोनों के मध्य कम्युनिकेशन कौन करेगा? ये करेगा मॉडेम। कौन करेगा? मॉडेम। तो मॉडेम की कार्यविधि को समझाना है कंप्लीट रूप से इस क्वेश्चन में। तो इस प्रकार आपका क्वेश्चन आए या मॉडेम की कार्यविधि पूछे तो वो भी आप बता सकते हैं। दूसरा आपसे पूछा जा सकता है कि एनालॉग सिग्नल को डिजिटल या डिजिटल सिग्नल को एनालॉग में परिवर्तित कैसे करते हैं, तो ये चीज़ आप ध्यान में रख लेना। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको प्रिंटर पूछा है, तो प्रिंटर क्या है, प्रिंटर के प्रकार जो दो प्रकार के होते हैं, इम्पैक्ट और नॉन इम्पैक्ट। इम्पैक्ट में आपके मिल जाएंगे डेजिबल प्रिंटर है, आपको मिलेगा जो आपके जो प्रिंटर है जैसे पोस्ट ऑफिस में आप देख सकते हैं, उनमें आप देखोगे तो जो आवाज़ करते हैं वो इम्पैक्ट प्रिंटर, और जो लेज़र के द्वारा प्रिंट करते हैं, इंक के द्वारा प्रिंट करते हैं, वो कहलाते हैं नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर। तो दोनों के बारे में यहाँ पे उदाहरण सहित बताना है आपको। वीडियो स्टैंडर्ड पूछा है यहाँ पे, वीडियो स्टैंडर्ड मतलब जैसे बी जी ए का नाम सुने होंगे आपने, S B G A, C G A, X G A, ये सब क्या है, वीडियो स्टैंडर्ड। और अभी बी जी ए की, की जगह एस बी जी ए यानी सुपर वीडियो ग्राफिक्स एरे यहाँ पे चल रहा है, तो इसी के बारे में यहाँ पे समझाना है। तो जितने भी है वो आप अच्छे से यहाँ पे पढ़ लेना। मॉनिटर पूछा है तो मॉनिटर जो होता है एक आउटपुट डिवाइस है, और आउटपुट डिवाइस के अंतर्गत बहुत सारी आउटपुट डिवाइस होती है, वो आप पढ़ लीजिए। और यहाँ पे स्पेशली मॉनिटर के प्रकार पूछा है, तो मॉनिटर के प्रकार दो कैटेगरी में होते हैं। मॉनिटर के प्रकार जो है दो कैटेगरी में होते हैं, कौन कौन से, एक तो कलर के हिसाब से होते हैं और दूसरा जो होते हैं आपके उसकी टेक्नोलॉजी के हिसाब से। कलर के हिसाब से देखोगे तो मोनोक्रोम होते हैं, ग्रे स्केल होते हैं और कलर मॉनिटर, तीन प्रकार होते हैं। और अगर टेक्नोलॉजी के हिसाब से बात करें तो सी आर टी होता है, एल सी डी होता है, एल ई डी होता है, ये सब आपको पता होना चाहिए। इसकी विशेषताएं आप ध्यान में रख लेना। विशेषताओं में क्या क्या हो जाती है कि मॉनिटर का पिक्सल होता है, रेजोल्यूशन होता है, डॉट पिच होता है, बिटरेट होता है, जो बहुत सारी चीज़ आप देख सकते हैं यहाँ पर। इसके अलावा कुछ आपको देखिए इनपुट डिवाइस के बारे में पूछा गया है, जैसे ट्रैक बॉल क्या होता है, इसके जगह माउस भी पूछा जा सकता है, कीबोर्ड पूछा जा सकता है, जॉयस्टिक है, स्कैनर है, एम आई सी आर है। तो ये बेसिक इस प्रकार से आपके क्वेश्चन बन सकते हैं यहाँ पे। थर्ड यूनिट की बात करें तो यहाँ पे आपको मुख्य रूप से बात होती है सॉफ्टवेयर की। किसकी बात होती है? सॉफ्टवेयर, और साथ में बात होती है प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की। तो देखिए यहाँ पे सॉफ्टवेयर के अंतर्गत ही यूटिलिटी प्रोग्राम होता है, देखिए सॉफ्टवेयर में आपका डिवाइस ड्राइवर होता है जो मेन आपका जो होता है ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ में काम करता है। मतलब किसी भी डिवाइस को जब आप अटैच करते हो कंप्यूटर में तो उसको रीड करने का काम या उसको कॉन्टैक्ट कराने का काम कौन करता है, डिवाइस ड्राइवर। और यूटिलिटी प्रोग्राम जो है आपका कंप्यूटर को मेंटेन करने का काम करता है। जैसे एंटीवायरस की बात करें तो ये होता है। तो ये दोनों मैं आपको जो है कंप्लीट रूप से समझाना है यहाँ पे। उपयुक्त उदाहरण के साथ में सॉफ्टवेयर और वर्तमान परिदृश्य में इसकी आवश्यकता, मतलब सॉफ्टवेयर क्या है और वर्तमान में सॉफ्टवेयर को किन किन क्षेत्रों में, हालांकि बिना सॉफ्टवेयर के कोई भी क्षेत्र जो है इसमें अधूरा नहीं रह गया है। मतलब एक प्रकार से हम बोले तो कोई भी क्षेत्र जो है बिना सॉफ्टवेयर के अगर देखें तो वो अधूरा है। तो यहाँ पे हम बात करेंगे वर्तमान में सॉफ्टवेयर के नाम बताएंगे और उनको कौन कौन से क्षेत्र में यूज़ किया जा रहा है। जैसे उदाहरण के लिए आप अगर बोलो तो एम एस वर्ड की बात कर लेते हैं। एम एस वर्ड कहाँ उपयोग किया जाता है तो वो आपको बताना है। एक्सेल कहाँ उपयोग किया जाता है वो भी बताना है। प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के प्रकार को समझाना, उनकी क्या क्या विशेषता होती है, उसकी क्या क्या कमियाँ होती है, तो ये सारी चीज़ यहाँ पर हो जाएगी आपकी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की। उसके बाद देखिए आपको मिलेगा कुछ है सॉफ्टवेयर पूछा है, जैसे वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है। देखिए वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर में आ जाते हैं एम एस वर्ड है, वर्ड पेड है और गूगल डॉक्स है, ये सब वर्ड प्रोसेसिंग में जाते हैं। स्प्रेडशीट में एक्सेल से रिलेटेड सारे सॉफ्टवेयर, प्रेजेंटेशन में पावर पॉइंट से रिलेटेड, और डेस्कटॉप पब्लिशिंग में आपके पेज मेकर है, कोरल ड्रा है या अन्य जो इसी प्रकार के सॉफ्टवेयर है वो देखने को मिल जाते हैं। तो इनके बारे में आपको जो है शॉर्ट नोट्स लिखना है। कभी कभी ये डिटेल में भी पूछे जा सकते हैं, जैसे वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर को विस्तार से समझाइए, तो ऐसा भी क्वेश्चन आएगा। देखिए यहाँ पे ट्रांसलेटर पूछा गया है, असेंबलर, इंटरप्रेटर और कंपाइलर। अगर आपको ये तीनों चीज़ें बनती तो तीनों को आपको विस्तार से लिखना है विथ डायग्राम। देखिए जहाँ कोशिश हो वहाँ डायग्राम बनवा ज़रूर बनाइए ताकि डायग्राम देखकर जो है आपको नंबर अच्छे से अच्छे मिल सकते हैं। थ्योरी में क्या होता है, ओनली अगर थ्योरी लिखते हैं आप तो थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है। तो यहाँ देखिए आपको जो है कंपाइलर, इंटरप्रेटर, असेंबलर, इन तीनों के बीच में अंतर मतलब आपको सिंपल लिखना है। कंप्यूटर के अंतर्गत नंबर सिस्टम क्या होता है, तो देखिए ये डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक का क्वेश्चन है, परंतु हमारा एक छोटा सा टॉपिक है सिलेबस में नंबर सिस्टम। नंबर सिस्टम को समझाना, जैसे डेसिमल नंबर सिस्टम होता है, बाइनरी नंबर सिस्टम होता है, ऑक्टल होता है, और ASCII code, A B C D I C code ये भी आएंगे तो वो भी आप यहाँ समझा सकते हैं अगर क्वेश्चन आया तो। तो ये चीज़ें आपको देखने को मिल जाएगी। उसके बाद देखिए फोर्थ में आपको कम्युनिकेशन देखने को मिल जाता है। तो कम्युनिकेशन देखिए संचार माध्यम यानी कम्युनिकेशन जो मीडियम है उससे आप क्या समझते हैं, उसमें उपयोग किए जाने वाले ट्विस्टेड पेयर यानी वायर के नाम है twisted pair cable, coaxial cable और फाइबर ऑप्टिक केबल, इन तीनों को आपको विस्तार से समझाना। मान लो दो कंप्यूटर आपस में जब जोड़ रहे हैं तो उनके बीच में कोई ना कोई माध्यम होगा, तो एक वायर वाला होता है और एक वायरलेस होता है। तो वायर वाले में आपको तीन प्रकार के वायर यानी कि तार देखने को मिल जाते हैं, ट्विस्टेड पेयर, कोएक्सियल केबल और फाइबर ऑप्टिक केबल, इन्हीं को समझाना है। उसके बाद देखिए नेटवर्किंग के अंतर्गत कुछ टॉपिक पूछा गया है, जैसे नेटवर्क के प्रकार। नेटवर्क के प्रकार में बहुत सारे प्रकार आ जाते हैं, जिसमें आपको लैन लोकल एरिया नेटवर्क मिलेगा, बैन डब्ल्यू एन यानी कि wide area network, metropolitan area network और वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क, ये चारों देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा एक पैन भी देखने को मिल जाता है, personal area network, body area network, तो ये सब हो जाते हैं। पूछा गया है चार, तो इन्हीं को समझाना है, ठीक है। अब आंसर कैसे लिखना है उसके लिए आपको वीडियो मिल जाएगा कहाँ पे, वेबसाइट के अंतर्गत ही, ठीक है। जैसे आप यहाँ पे ऊपर ही, जैसे मान लो आपको देखिए यहाँ पे कोर्स नोट्स में PGDCA आप क्लिक करोगे तो PGDCA जब क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए आपके सारे सब्जेक्ट की लिस्ट है। नीचे थोड़ा सा डाउन में जाओगे तो मेन एग्जाम में आंसर कैसे लिखें, तो उसके लिए यहाँ पे वीडियो है, इसको आप ज़रूर देखें ताकि आपका जो डाउट है वो क्लियर हो जाए। उसके बाद देखिए आपको इस प्रकार से देखिए नेटवर्क जो कनेक्टिविटी है उसके लिए भी क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिल रहा है। Internet connectivity, dial up connection क्या होता है, लीज्ड लाइन क्या होता है, I S D N क्या होता है, इंटीग्रेटेड सर्विस जो है डिजिटल नेटवर्क। इसके अलावा जो है आपको D S L digital subscriber line, ये भी देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ देखिए चार यूनिट देखने को मिली। अब अगर डीसीए वालों की बात करें तो डीसीए के लिए चारों यूनिट कंप्लीट हो जाती है, यानी कि चार यूनिट जो है पाँच यूनिट के बराबर होती है, ठीक है। परंतु यदि PGDCA की बात करें तो उनके लिए पाँचवीं यूनिट में आपको मिलेगा डॉस और साथ में मिलेगा लाइनक्स। क्या मिलेगा? डॉस और लाइनक्स। तो PGDCA वालों के लिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जैसे डॉस से आप क्या समझते हैं, डॉस के लिए इंटरनल और एक्सटर्नल कमांड को समझाइए, मतलब जो कोड होते हैं, कोडिंग होती है उसको समझाना है। उसके बाद देखिए लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम की विशेषताओं को विस्तार से समझाइए। लाइनक्स का कर्नल क्या है, जैसे लाइन हमारा दिमाग होता है ना, वैसे लाइनक्स का कर्नल होता है। तो देखिए लाइनक्स के कर्नल कर्नल के जो कार्य है उसको लिखना है। इसी प्रकार एक सेल भी पूछा जाएगा, लाइनक्स का कर्नल पूछा तो सेल भी पूछ सकता है। लाइनक्स की कमांड को समझाइए, जैसे बी सी है, बेसिक कैलकुलेटर, कैट कमांड है, मेक डायरेक्टरी है, सी एच मोड है। तो ये चीज़ें आपको पता होना चाहिए ताकि आप अच्छे से समझा सके। फिर उसके बाद देखिए यहाँ शॉर्ट नोट्स पूछा है, बूटिंग प्रोसेस को समझाइए डॉस के अंतर्गत और डायरेक्टरी स्ट्रक्चर को समझाइए डॉस के अंतर्गत। तो ये दोनों चीज़ आपको समझाना। तो यहाँ हमने बात करें PGDCA और डीसीए से रिलेटेड जो फंडामेंटल्स है फर्स्ट सेमेस्टर का, उसके मेन एग्जाम में आने वाले कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और इन्हीं क्वेश्चन के राउंड फिगर में जो है आपका क्वेश्चन पेपर आने वाला है। इनको आप अच्छे से तैयार कर लीजिए ताकि आपका एग्जाम जो है अच्छे से अच्छा आप लिख पाए। तो यहाँ पे आपको जो है वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर बताइए कमेंट बॉक्स में। आपको अगर वीडियो पसंद आता है तो आप वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और अगर कोई डाउट है तो आप मुझे ज़रूर बताएं। वेबसाइट में जाकर आप जो है मटेरियल को डाउनलोड कर ले, अपने दोस्तों को भी उसके बारे में बता सकते हैं। मिलते हैं हम नेक्स्ट पेपर के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।